नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन और आज बात करेंगे देश की राजधानी दिल्ली में आई आपदा को लेकर, जिस पर एक तरफ आम आदमी पार्टी कर रही है राजनीति, तो वहीं दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी के सांसद sanjay singh की खोली है पोल पत्रकार सुशांत सिन्हा ने। दरअसल आपके लिए बता दें कि अपनी जिम्मेदारियों से भागने वाली आम आदमी पार्टी की पोल पट्टी खोल के रख दी है अपने शो के दौरान सुशांत सिन्हा ने। जिस तरीके से लगातार ये आरोप लगाए जा रहे हैं कि दिल्ली में आए बाढ़ के बाढ़ के जो हालात हैं उसकी जिम्मेदार केंद्र सरकार है और हथनी कुंड से पानी छोड़ा गया है जानबूझकर और उत्तर प्रदेश को सूखा रखा गया है और इसीलिए दिल्ली में बाढ़ आई है। ये लगातार आरोप जो है वो आम आदमी पार्टी के सांसद, उनके नेताओं की तरफ से लगाए जा रहे हैं। पर आपके लिए बता दें कि आखिरकार क्या है इसके पीछे का गणित और हम क्यों कह रहे हैं कि सुशांत सिन्हा ने खोली है sanjay singh की पोल और आम आदमी पार्टी की जिस तरीके से लोगों को भ्रमित करने की कोशिश की जा रही है आम आदमी पार्टी के द्वारा। आपके लिए बता दें कि जिस हथनी कुंड को लेकर जिस तरीके से लगातार बात की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि Modi सरकार ने जानबूझकर दिल्ली में बाढ़ लेकर आए हैं Modi जी, Modi जी ने दिल्ली को खतरे में डाल दिया, BJP ने खतरे में डाल दिया। अपनी जिम्मेदारियों से भागने वाली आम आदमी पार्टी की सच्चाई सुन लीजिए आप, जिस तरीके से डिटेल के साथ सुशांत सिन्हा ने कल अपने शो के दौरान बताया कि किस तरीके से ये जो पूरा सिस्टम है ये काम करता है। क्योंकि आज अगर हम बात करें हथनी कुंड को लेकर लगातार जो है वो सवाल साधे जा रहे हैं कि हथनी कुंड का पानी जो है वो उत्तर प्रदेश नहीं छोड़ा गया, यानी कि उत्तर प्रदेश की तरफ का जो कनाल है उधर नहीं छोड़ा गया, पूरा पानी दिल्ली में छोड़ा। जिस बाढ़ को लेकर लगातार राजनीति की जा रही है, इसके पीछे का असली फैक्ट क्या है? दरअसल आपके लिए बता दें कि जिस तरीके से हथनी कुंड के, अगर हथनी कुंड की बात करें तो हथनी कुंड से आने वाला जो पानी है वो दिल्ली के में इसीलिए आज बाढ़ की बड़ी समस्या है क्योंकि हथनी कुंड का पानी जो है वो ऑटोमेटिक तरीके से जो है वो yamuna से होता हुआ आता है, क्योंकि yamuna जो है वो सिर्फ दिल्ली में नहीं बल्कि अन्य राज्यों में बह रही है और ऊपर से आए पानी यानी कि हिमाचल से लेकर उत्तराखंड और तमाम जगहों पर भारी बारिश के कारण जो है yamuna का जल स्तर काफी ज्यादा बढ़ गया, जो कि आगे से ही बढ़ता हुआ चला आ रहा है। और अगर बात करें अब हथनी कुंड यानी कि हथनी कुंड को लेकर, तो आपके लिए बता दें कि वहां से जो है दो टनल हैं, यानी कि बीच में से yamuna बह रही है और साइड से यानी कि वेस्टर्न जो कनाल है वो हरियाणा और दिल्ली के लिए पानी छोड़ता है और वहीं ईस्टर्न जो कनाल है वो पानी छोड़ता है उत्तर प्रदेश के कुछ जिलों के लिए, यानी कि उत्तर प्रदेश में वहां से पानी जाता है। और मूल कारण ये है कि जो ईस्टर्न कनाल है वो काफी ज्यादा छोटा है और वहां से सिर्फ पांच हजार क्यूबिक पानी जो है वो जा सकता है और वहीं हरियाणा और दिल्ली की तरफ आने वाला जो पानी है वो अठारह हजार क्यूबिक पानी जो है वो सिर्फ इन कनालों में छोड़ा जा सकता है, जो कि बारिश के समय पर छोड़ा भी गया था। जिस तरीके से पहले कम बारिश हो रही थी, यानी कि मानसून की शुरुआत कई राज्यों में हुई, जिसके बाद ये पानी दोनों जगहों पर ही सीमित रूप से छोड़ा जा रहा था। और बात करें हम नौ तारीख की, तो नौ तारीख को काफी ज्यादा बारिश होने के साथ साथ जो है वो ऊपर से काफी ज्यादा, यानी कि जो ज्यादा मात्रा का पानी है, ज्यादा पानी जो है वो कनाल में आया, जिसके चलते ऑटोमेटिक जो है वो ईस्टर्न और वेस्ट के कनाल जो हैं वो बंद हो गए, जिसके कारण इन दोनों जगहों पर पानी नहीं जा सका जा सकता। यानी कि एक तरफ हरियाणा और दिल्ली की तरफ जो पानी आ रहा था और वहीं दूसरी तरफ जो पानी उत्तर प्रदेश की तरफ जा रहा था। और ये पानी इसीलिए नहीं गया उधर की साइड क्योंकि ऑटोमेटिक दरवाजे जो हैं वो बंद हो जाते हैं, क्योंकि इसका कारण ये है कि जो कनाल बनाए गए हैं ईस्ट में और वेस्ट में वो काफी ज्यादा छोटे हैं और अगर इनके अंदर ये बाढ़ का पानी चलाया जाएगा तो yamuna का जो गाद है, yamuna की जो गंदगी है जो पहले से ही चलती हुई आ रही है, उसकी वजह से ये कनाल जाम हो जाएंगे। इसीलिए जब भी इस कुंड में पानी आता है, यानी हथनी कुंड में पानी आता है, अगर उसकी मात्रा यानी कि अगर अठारह हजार है, बीस हजार या फिर उससे ज्यादा हम कहें कि निन्यानवे हजार तक पानी अगर ऊपर से आ रहा है तो ये पानी डाइवर्ट जो है वो कर दिया जाता है, दरवाजे खोल दिए जाते हैं कनालों के, ईस्ट के और वेस्ट के जो पानी हरियाणा और दिल्ली आता है, वहीं जो उत्तर प्रदेश जाता है। और यही बड़ा कारण है कि पानी जो है वो सिर्फ हजारों की तादाद में नहीं आया है, बल्कि साढ़े तीन लाख क्यूबिक जो पानी है वो ऊपर से आया है और जिसके चलते ये दरवाजे जो कि सिस्टमैटिक तरीके से काम करते हैं वो बंद हो जाते हैं। और यही तमाम चीजें जो हैं वो कल समझाई गई सुशांत सिन्हा की तरफ से अपनी पाठशाला में, और हर चीज को उन्होंने बारीकी से भी बताया कि किस तरीके से ये तमाम चीजें सिस्टमैटिक तरीके से काम करती हैं और आखिरकार क्यों आम आदमी पार्टी जो है वो इस पूरे मामले पर लोगों को बरगलाने का काम कर रही है। एक तरफ उन्होंने स्क्रीन पर इस पूरे मामले को समझाया तो वहीं दूसरी तरफ उन्होंने ये भी कहा कि डॉक्यूमेंट के अनुसार यानी कि जो हथनी बैराग कुंड से जो लिस्ट लाई गई है कि किस तरीके से और पानी का कितना कितना प्रभाव जो है वो 9 तारीख को रहा और कितना पानी छोड़ा गया, उस तमाम चीजों की डिटेल जो है वो सुशांत सिन्हा की तरफ से दिखाई गई। पर आज भी यानी कि उस वीडियो का पर्दाफाश हो चुका है जो वीडियो कल आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता की तरफ से बनाई गई थी, जिस पर योगी सरकार से लेकर देश की केंद्र सरकार पर निशाना साधने का प्रयास किया गया था। पर उस वीडियो की पोल पट्टी खोल दी है सुशांत सिन्हा ने अपने शो के दौरान। और यही बड़ा कारण है कि आज फिर एक बार आम आदमी पार्टी उस पर जवाब तो नहीं दे रही है कि किस तरीके से सिस्टमैटिक तरीके से जो है ये काम हो रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ आज फिर एक बार sanjay singh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इन्हीं बातों को दोहराया है और आज वो फिर एक बार ये बात कह रहे हैं कि किस तरीके से दिल्ली की जनता को जो है वो Modi जी की वजह से त्रस्त होना पड़ रहा है। Modi जी ने जानबूझकर उत्तर प्रदेश में पानी नहीं छोड़ा, दिल्ली में बाढ़ के कारण जो है वो हथनी कुंड का हथनी कुंड है, इस तरीके से क्योंकि सरकार ने जानबूझकर पानी छोड़ा। पर असली तथ्य यही है कि किस तरीके से जो कनाल है वो सिस्टमैटिक तरीके से बंद हो जाते हैं, क्योंकि अगर जो बहाव का पानी इन कनालों में जाएगा तो ज्यादा मलबा फंस जाएगा उनमें, और इसीलिए वो कनाल जो है वो सिस्टमैटिक तरीके से बंद हो जाते हैं। पर आज अपनी जिम्मेदारियों से भागने वाली आम आदमी पार्टी सरकार जो है वो फिर एक बार इस पर राजनीति कर रही है। कभी कहते हैं कि केंद्र सरकार को हमारी मदद करनी चाहिए, दिल्ली के मुख्यमंत्री पत्र लिखकर Amit Shah से मदद मांगते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ फिर एक बार राजनीति जो है वो आम आदमी पार्टी की तरफ से इस पूरे मसले पर की जा रही है। जिस तरीके से फिर एक बार राजनीति आम आदमी पार्टी की तरफ से जो की जा रही है, इसमें सवाल भी उठने लगे हैं। जी हाँ, क्योंकि एक तरफ सुशांत सिन्हा के द्वारा पोल खोल देना, फिर वहीं दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी की तरफ से हरियाणा को जिम्मेदार ठहराना, ये दर्शाता है कि जब भी आम आदमी पार्टी या दिल्ली में कोई संकट आता है तो आम आदमी हमेशा इसी तरीके का विक्टिम कार्ड खेलती है, चाहे फिर आज दिल्ली में बाढ़ के हालात हों या फिर इससे पहले कोविड की स्थिति हो, हमेशा आम आदमी पार्टी की तरफ से इन तमाम चीजों को केंद्र सरकार पर डालने का प्रयास किया जाता है। पर आज जनता इन चीजों को भली भांति समझ रही है और इसीलिए सोशल मीडिया के माध्यम से भी sanjay singh से लेकर तमाम नेतागणों पर सवाल साधे जा रहे हैं, चाहे फिर वो saurabh bhardwaj हो या फिर सांसद sanjay singh। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।